नमस्कार, मैं भारती कपासे और आप देख रहे हैं Sehat Ka khazana. सब्जियां हमारे लिए कितनी फायदेमंद है यह तो हम सभी जानते हैं। डाइट में हरी सब्जियों को जरूर शामिल करना चाहिए। अब जिस सब्जी के बारे में हम आपको बता रहे हैं उसमें दूध से ज्यादा कैल्शियम, संतरे से ज्यादा विटामिन सी है और जिस सब्जी के बारे में हम बात कर रहे हैं वो है सहजन। जी हाँ, सहजन एक गुणकारी फली है जिसके पोषक तत्व काफी ज्यादा है। ऐसे में आपको इसकी सब्जी बनाकर जरूर खानी चाहिए। बता दें, सहजन एक प्रकार की फली है जिसकी सब्जी, अचार आदि कई चीजें बनाकर खाई जाती है। सहजन की सब्जी को लोग घर में बहुत कम बनाते हैं। शरीर को पूरी तरह से हेल्दी रखने के लिए सहजन की सब्जी को डाइट में शामिल करना चाहिए। इसमें मौजूद पोषक तत्व हमारे लिए बेहद फायदेमंद है। आपको बता दें, international journal of psychotherapy research में ये जानकारी सामने आई है कि सहजन में संतरे की तुलना में सात गुना ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है और गाजर की तुलना में दस गुना ज्यादा विटामिन ए पाया जाता है। इतना ही नहीं, दूध के मुकाबले इसमें सत्रह गुना ज्यादा कैल्शियम पाया जाता है और साग के मुकाबले पच्चीस गुना ज्यादा आयरन पाया जाता है। सहजन की आप स्वादिष्ट सब्जी बनाकर खा सकते हैं। तो आइए जानते हैं बनाने की विधि। पहले कुछ सामग्री ले लें, जैसे कि सहजन फली दो सौ ग्राम, आलू दो से तीन, टमाटर दो, अदरक लहसुन का पेस्ट एक टीस्पून, प्याज एक, हल्दी एक टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, धनिया पाउडर एक टीस्पून, धनिया पत्ती दो टेबलस्पून, जीरा एक टीस्पून, तेल आवश्यकता अनुसार, नमक स्वाद अनुसार। सहजन की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले फलियों को अच्छे से धो लें। इसके बाद इनके किनारे निकालकर छोटे और लंबे टुकड़ों में काट लें। इसके अलावा टमाटर में एक से दो कट लगाकर यानी कि बस चीरा लगाकर एक बाउल में निकाल लीजिए। अब गैस पर कुकर चढ़ाएं और इसमें सहजन की फली, टमाटर, टुकड़ों में कटे हुए आलू और स्वाद अनुसार नमक डालकर मिक्स करें। कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें दो से तीन सीटी में उबाल लें। अब मसाला तैयार करें। अब गैस पर कढ़ाई रखें और उसमें घी डालकर गर्म करें। इसके बाद घी या तेल डालकर गर्म करें। अब जीरा डालकर भून लें। इसके बाद प्याज का पेस्ट डालकर अच्छी तरह फ्राई करें। जब पेस्ट थोड़ा सुनहरा नजर आए तो इसमें लाल मिर्च, हल्दी, धनिया डालकर मिक्स करें। कुकर का प्रेशर निकालने के बाद सब्जी एक बाउल में निकाल लें और टमाटर का छिलका उतार लें। कुकर के पानी को फेंके नहीं, ये आगे ग्रेवी में काम आएगा। जब कढ़ाई का मसाला भुन जाए तो इसमें टमाटर, आलू और सहजन मिला दे। थोड़ी देर चलाएं, फिर कुकर वाला पानी डालकर मिक्स करें। अब सब्जी को ढककर लो फ्लेम पर दस से पंद्रह मिनट तक पकने दें। तय समय बाद आपकी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए Sehat Ka khazana.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।